हेलो प्यारे बच्चों, welcome to our channel Udaan sapno ki. आज हम करने जा रहे हैं क्लास एट्थ की गणित की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 38, जो कि आपकी डेट ती-, 13 दिसंबर की है। एक पदी, द्विपदी, बहुपद, समान और असमान पद हम पढ़ेंगे। प्रिया और रिया दो जुड़वा बहनें हैं, आज अपना जन्मदिन एक साथ मना रही हैं। दोनों ने अपने बहुत से दोस्तों को अपने जन्मदिन पर बुलाया और दोनों बहनों ने एक साथ केक काटा और सभी साथियों को कुछ रिटर्न गिफ्ट्स दिए, यानी कि उनके बर्थडे पार्टी पे जो उनके फ्रेंड्स आए थे उनको उन्होंने रिटर्न गिफ्ट दिए। गिफ्ट्स कैसे दिए? प्रिया और रिया की मम्मी ने एक थैले में बहुत सारे पेन, पेंसिल और रबड़ के पैकेट डाल दिए। उन पैकेट की विशेषता यह थी कि जितनी कीमत एक पेन की थी उतने ही पेन उस पैकेट में थे। यानी कि मान लीजिए कि जो एक पेन है वो 10 रुपये का है, तो एक पैकेट में 10 ही पेन है। इसी तरह जितनी कीमत एक पेंसिल की थी उतनी ही पेंसिल उस पैकेट में थी। मान लीजिए एक पेंसिल की कीमत 5 रुपये है तो उसी पैकेट में कितनी पेंसिल होंगी? 5 पेंसिल होंगी। और जितनी कीमत एक रबड़ की थी उतनी ही रबड़ उस एक रबड़ के पैकेट में थी। अब प्रिया ने कुछ पेंसिल, कुछ पेन और रबड़ के पैकेट खाल खोल कर उस थैले में मिला दिए, यानी कि कुछ पैकेट्स खोल दिए। रिया की मम्मी ने अपनी आंखें बंद करके सभी बच्चे को थैले से उपहार देना आरंभ किया। तभी प्रिया को एक गणितीय खेल सूझा और उसने कहा, ऐसा करते हैं। तो कैसा करते हैं, यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है, यहाँ पढ़ते हैं। माना एक पेन की कीमत एक्स, इसको समझाने के लिए ये यहाँ पे दिया हुआ है जो मैंने अभी आपको समझाया। तो पेन में पैकेट की कीमत एक्स रुपये होगी, एक्स स्क्वायर होगी। क्यों होगी? देखो, क्योंकि जितनी कीमत एक पेन की होगी उतने ही एक पैकेट की होगी, सेम होगा। जैसे एक पेन की कीमत 10 रुपये है, ठीक है, तो उसके अंदर उसकी कीमत, एक पेन की कीमत तो इतनी हो गई, तो एक पैकेट में कितने पेन हो गए? 10, तो ये दोनों सेम हो गया, हम इसको 10 का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने उसको हमने एक्स मान लिया क्योंकि हमें नहीं पता है कि वो कितने रुपए के हैं। यहाँ पे हम कोई भी नंबर मान लेंगे, तो एक्स मान लिया तो ये एक्स स्क्वायर हो गया एक पैकेट की कीमत। इसी तरह माना पेंसिल, पेंसिल का जो रेट है हमने वाई मान लिया। मैंने जो आपको एग्जाम्पल दिया था ये दिया था कि एक पेंसिल हो गई वो 5 रुपये की है, तो पेंसिल के पैकेट की कीमत कितनी हो जाएगी? अब आप देखिए, एक जो पेंसिल है वो मान लेते हैं हम 5 रुपये की है, तो पेंसिल के पैकेट की कीमत, अब उसी के अंदर एक के अंदर तो भाई 5 ही होंगे, तो 5 गुणा 5 पेंसिल की कीमत निकलेगी, 25 आएगा, तो हम इसको 5 का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका वाई का स्क्वायर आ जाएगा। इसी तरह रबड़ की कीमत अगर जेड हो जाएगी तो उसके पैकेट की कीमत क्या हो जाएगी, जेड स्क्वायर। तो यहाँ जेड स्क्वायर आ जाएगा क्योंकि जितनी कीमत एक रबड़ की हो उतनी ही रबड़ एक पैकेट में होंगी, तो इसलिए हमने यहाँ जेड स्क्वायर लिख दिया है।
अब देखिए बच्चे का नाम जिन्हें उपहार मिला है, उपहार, गणितीय रूप और पद के प्रकार आपको बताने हैं। देखिए माला जो थी, बच्चों का नाम है पहले माला, उसको चार पैकेट पेन के मिले, दो पेंसिल और तीन पैकेट रबड़। अब आप देखिए पैकेट पेन के लिए हमें एक्स स्क्वायर लेना, अभी हमने ऊपर देखा था, और खाली अकेली पेंसिल है तो उसके लिए हम स्क्वायर नहीं लेंगे, सिंगल लेंगे, तो वाई हो गया। देखिए पेन के लिए एक्स हो गया, पेंसिल के लिए वाई और रबड़ के लिए जेड। जहाँ भी पैकेट होगा हम स्क्वायर लगाएंगे, तो four x square plus two y plus three z square. बहुपद क्यों हो गया? बहुपद क्यों हुआ? एक पद, दो पद, तीन पद, तो जहाँ दो से ज़्यादा पद होते हैं वो आपका बहुपद कहलाता है। अब श्वेता को क्या मिला? चार पैकेट पेंसिल, तो पैकेट के लिए हमारा क्या था? वाई था, वाई स्क्वायर हो गया। मैं इसे दो पेंसिल कम कर दी तो माइनस टू वाई कम कर दी तो हमने घटा दी, एक पद दो पद, तो ये हो गया आपका द्विपद। फिर शाम को मिले पांच पैकेट रबड़ के, तो पैकेट रबड़ के लिए हमने जेड लिया है तो फाइव जेड स्क्वायर, पैकेट के लिए स्क्वायर लगेगा, ये एक पद है। फिर पूजा को तीन पेन मिले, तीन पेन यानी कि थ्री, और पेन के लिए हमने क्या माना है? सबसे पहले हमारा पेन के लिए एक्स है, एक्स हो गया, प्लस पाँच पेंसिल, तो पाँच पेंसिल के लिए वाई प्लस छः रबड़, तो सिक्स जेड, ये इसका हो जाएगा। और ये हमारा कौन सा पद हो गया? बहुपद, ठीक है, जहाँ दो से ज़्यादा पद हो गए बहुपद हो गया। इसके बाद है गीता को क्या मिला? दो पैकेट पेन के, पैकेट पेन के, तो ये टू एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस तीन पेन तो थ्री वाई हो गया, प्लस पाँच रबड़ तो फाइव जेड, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा? बहुपद हो जाएगा, ठीक है, आप यहाँ लिख लीजिएगा ये बहुपद हो गया। इसके बाद है आपका तीन पैकेट पेंसिल, तीन पैकेट पेंसिल, तो पेंसिल के लिए हमारा वाई था तो थ्री वाई स्क्वायर, ये कौन सा पद हो गया? एक पद, एक पद, ठीक है, एक पद ही। फिर है नौ पेंसिल यानी कि नाइन एक्स प्लस तीन पैकेट रबड़, तो three z square, sorry pencil है तो यहाँ आपका वाई आएगा, पेन के लिए एक्स था, nine y plus three z square, तो ये आपका क्या हो जाएगा? द्विपदी। तो यहाँ पे ये आपकी टेबल कंप्लीट हो गई है, तो यहाँ से आप लिख लीजिएगा। इसके बाद देखिए आओ करें, अब के हम पहले हम देख लेते हैं, थोड़ा सीख लेते हैं हमने क्या सीखा यहाँ से। इस प्रकार हमें क्या मिला कि कोई भी चर अपने गुणांक से मिलकर पद बनाता है। चर का मतलब एक्स वाई जेड जो भी था, ठीक है, तो ये से अपने गुणांक, इसके साथ कोई भी नंबर हो गया, जैसे थ्री हो गया या फाइव हो गया, इसके साथ मिलके क्या बना देता है? ये पद बना देता है। एक पदीय व्यंजक कौन सा होता है? जिसमें सिर्फ एक पद होता है, जैसे थ्री एक्स हो गया, फोर वाई हो गया, तो ये एक पद हो गया। द्विपदी क्या होगा? जिसमें दो पद होते हैं, अगर हम इन दोनों को जोड़ देते हैं तो ये क्या हो जाएगा? द्विपद हो जाएगा। बहुपद क्या हो जाएगा? जिस व्यंजक में दो या दो से ज़्यादा पद होते हैं वो आपका बहुपद कहलाता है। समान पद क्या होता है? तालिका में बहुत सारे एक चर जैसे हैं उन्हें एक समान कहते हैं, जैसे three z y, three z square, five z square, ये एक जैसा है, टू वाई और माइनस टू वाई एक जैसा है। देखिए यहाँ वाई वाई है और दोनों में घात एक जैसी है, इसलिए ये एक जैसा है।
जैसे फाइव जेड स्क्वायर और थ्री जेड स्क्वायर, तो ये एक जैसा हो जाएगा, या एट जेड स्क्वायर ले लिया। और अगर मैंने लिया थ्री वाई और फाइव वाई, तो ये दोनों एक जैसे हो जाएंगे क्योंकि दोनों में एक जैसी घात है, तो ये हो जाएगा आपका समान पद। असमान क्या हो जाएगा? असमान देखिए फोर वाई स्क्वायर और टू वाई जो है असमान है। कैसे? यहाँ वाई की घात दो है और यहाँ वाई की घात एक है, तो इसलिए क्या हो जाएगा? असमान, एक जैसे नहीं है। अब देखिए आओ करें, उपरोक्त तालिका में से पांच पांच उदाहरण समान और असमान पदों के बताएं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ईजी है, हम पहले समान पद ले लेते हैं। तो समान पद के क्या है उदाहरण? समान पद, पहला उदाहरण एक जैसा ही है, इसमें हम यहाँ से भी देख सकते हैं थ्री जेड स्क्वायर, अभी हमने नीचे देखा था फाइव जेड स्क्वायर, एक एग्जाम्पल ये हो गया। टू वाई और माइनस टू वाई ये हो गया एक, और हम और ले लेते हैं। और देखिए जैसे four x square, four x square और एट एक्स स्क्वायर ये हो गया, ठीक है। इसके अलावा हम लिख सकते हैं टू वाई फाइव वाई, एक और ले लेते हैं, पांच बताने हैं हमें, तो थ्री वाई स्क्वायर और टू वाई स्क्वायर, तो ये आपका हो गया समान, सब में घात एक जैसी है और एक ही पद है, तो यहाँ से लिख लीजिएगा समान। अब हम करते हैं असमान पद। असमान पद, असमान, तो इसमें असमान पद में देखिए फोर एक्स स्क्वायर और थ्री जेड स्क्वायर, तो देखिए यहाँ एक्स है और यहाँ जेड है, तो ये अलग हो गया। थ्री एक्स सिक्स जेड, तो ये भी अलग हो गया। Five z square six y square ये अलग हो गया। टू एक्स स्क्वायर और फाइव जेड ये भी अलग हो गया। एक और हम ले लेते हैं फोर एक्स स्क्वायर और नाइन जेड स्क्वायर, ठीक है। तो ये दोनों अलग अलग हो गए। तो यहाँ से आप एग्जाम्पल लिख लीजिएगा, ये पांच हो गए असमान पद के। फिर क्या बोला है, विकास ने प्रिया और रिया को उपहार स्वरूप इक्यावन इक्यावन रुपए दिए, ठीक है। उसने प्रिया को भी इक्यावन रुपए दिए और रिया को भी इक्यावन दिए, दोनों को एक जैसे दिए। क्या यह भी बहुपद है? देखिए बहुपद के लिए क्या होता है, तो बहुपद हम तब लिख सकते हैं जब दो चीज़ें अलग अलग हो। यहाँ तो दोनों को एक तो उसने पैसे ही दिए, तो अलग अलग क्वांटिटी तो है नहीं, दोनों को रुपए दिए, इसको भी इक्यावन रुपये दिए और इसको भी इक्यावन रुपये दिए, दोनों का बिल्कुल एक जैसा हो गया। इसके साथ कोई भी चर पद है ही नहीं। चर का मतलब वैसे तो ये रुपए हैं, हम रुपए को हम एक्स मान सकते हैं, तो ये भी इक्यावन एक्स हो जाएगा और ये भी इक्यावन एक्स हो गया, तो ये दोनों एक जैसे हो जाएंगे। बहुपद के लिए हमें क्या चाहिए होता है, हमें कई सारे पद चाहिए होते हैं, कई सारे मतलब दो या दो से ज़्यादा पद। यहाँ तो एक ही पद है, तो ये आपका बहुपद नहीं है, तो आप यहाँ लिख देंगे नहीं। क्या इसे भी बहुपद के रूप में लिखा जा सकता है? नहीं, ठीक है, तो दोनों का आंसर नहीं नहीं आएगा। यदि लिखा जा सकता है तो कैसे, तो जब लिखा ही नहीं जा सकता तो हम इसे लिख ही नहीं सकते। तो यहाँ आपकी वर्कशीट फिनिश होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.